नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Dhananjay Mishra पर। आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है dhananjay mishra। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे 28 सितंबर से संबंधित महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। तो आइए इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत की पहली तटरक्षक अकादमी किस स्थान पर स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, मंगलुरु। अभी हाल ही में भारत की पहली तटरक्षक अकादमी मंगलुरु में स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। यह परियोजना भारतीय तटरक्षक बल को मैत्रीपूर्ण देशों के अधिकारियों को प्रशिक्षित करने में सक्षम बनाएगा। अब मंगलुरु कर्नाटक में स्थित है, तो कर्नाटक के बारे में देख लेते हैं। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा हैं। कर्नाटक के राज्यपाल वजुभाई वाला हैं। कर्नाटक में लोकसभा सीटों की संख्या 28 है। राज्यसभा सीटों की संख्या 12 है। विधानसभा सीटों की संख्या 225 है। विधान परिषद के सीटों की संख्या 75 है और कर्नाटक में कुल 30 जिला है। दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कर्नाटक में ही बनाया जा रहा है। कोरोना वॉच ऐप और नेकारा सम्मान योजना को कर्नाटक सरकार ने ही स्टार्ट किया है। रोल ऑन रोल ऑफ सेवा का जो है कि इसको भी कर्नाटक सरकार ने ही स्टार्ट किया है और यह बेंगलुरु से सोलापुर के बीच स्टार्ट किया गया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में बिजली विवादों के निवारण के लिए एक अस्थायी लोक अदालत का उद्घाटन किया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली। अभी हाल ही में दिल्ली में बिजली विवादों के निवारण के लिए एक अस्थायी लोक अदालत का उद्घाटन किया गया है। इसका उद्घाटन दिल्ली हाई कोर्ट की न्यायमूर्ति हिमा कोहली के द्वारा किया गया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं। दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल हैं। दिल्ली में लोकसभा सीटों की संख्या 7 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 3 है, विधानसभा सीटों की संख्या 70 है और दिल्ली में कुल 11 जिले हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किसने यूरोपियन लंग फाउंडेशन द्वारा आयोजित कला प्रतियोगिता जीता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, देव प्रसाद राय। अभी हाल ही में यूरोपियन लंग फाउंडेशन द्वारा आयोजित कला प्रतियोगिता पुरस्कार को देव प्रसाद राय ने जीत लिया है। इनकी कलाकृति थी माई ग्रैंड माँ। इनको 5000 यूरो का नगद पुरस्कार दिया गया है और यह सिक्किम के रहने वाले हैं। तो आइए सिक्किम के बारे में देख लेते हैं। सिक्किम की राजधानी गंगटोक है। सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग हैं। सिक्किम के राज्यपाल गंगा प्रसाद हैं। सिक्किम में लोकसभा सीटों की संख्या एक है, राज्यसभा सीटों की संख्या एक है, विधानसभा सीटों की संख्या बत्तीस है और सिक्किम में कुल चार जिले हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्र-, चौथा प्रश्न है कि हाल ही में विश्व गर्भ निरोधक दिवस के अवसर पर किस राज्य सरकार ने परिवार नियोजन कार्यक्रम को मिशन मोड में चलाने का निर्णय लिया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश। अभी हाल ही में विश्व गर्भ निरोधक दिवस के अवसर पर उत्तर प्रदेश सरकार ने परिवार नियोजन कार्यक्रम को मिशन मोड में चलाने का निर्णय लिया है। यह शिशुओं और महिलाओं के बीच मृत्यु दर को कम करेगा और इसके साथ-साथ स्वास्थ्य सुविधाओं का विस्तार भी करेगा। विश्व गर्भ निरोधक दिवस 26 सितंबर को मनाया गया है। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम के लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर study with Dhananjay Mishra search करके भी आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर प्रत्येक दिन पूर्व की परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को क्विज के रूप में सॉल्व कराया जाता है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके और क्विज को सॉल्व करके अपने तैयारी को नई दिशा दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा कहां पर दो सुरंगों का उद्घाटन किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, देहरादून। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा 28 सितंबर को देहरादून में भारतीय सैन्य परिसर में दो सुरंगों का उद्घाटन किया जाएगा। इस सुरंग के लिए केंद्र सरकार द्वारा 45 करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान किया गया है। अब उत्तराखंड के बारे में देख लेते हैं। उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं, पहला है देहरादून और दूसरा है गैरसैंण। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। उत्तराखंड के राज्यपाल बेबी रानी मौर्य हैं। उत्तराखंड में लोकसभा सीटों की संख्या पाँच है, राज्यसभा सीटों की संख्या तीन है, विधानसभा सीटों की संख्या इकहत्तर है और उत्तराखंड में कुल तेरह जिले हैं। जिम कार्बेट नेशनल पार्क और फूलों की घाटी चमोली, ये भी आपका उत्तराखंड में ही स्थित है। नैनीताल, राकसताल, खुरपाताल, ये सभी झीलें उत्तराखंड में ही स्थित हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं।
छठवां प्रश्न है कि हाल ही में किसने असम में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया है? तो इसका सही उत्तर है option number C, Narendra Singh Tomar. अभी हाल ही में केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा असम में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया गया है। यह असम के गोगामुख में किया गया है। असम में गोगामुख एक स्थान का नाम है, वहीं पर इस अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया गया है और इसका नाम पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर रखा गया है। असम की राजधानी दिसपुर है। असम के मुख्यमंत्री सर्वानंद सोनोवाल हैं। असम के राज्यपाल जगदीश मुखी हैं। असम में लोकसभा सीटों की संख्या चौदह है, राज्यसभा सीटों की संख्या सात है, विधानसभा सीटों की संख्या एक सौ छब्बीस है और असम में कुल तैंतीस जिले हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस नेशनल पार्क ये भी आपका असम में ही स्थित है। असम के धेमाजी जिले में स्थित पोवा रिजर्व फॉरेस्ट को वन्य जीव अभयारण्य में तब्दील किया गया है और यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। सातवां प्रश्न है कि हाल ही में पूर्व केंद्रीय मंत्री जसवंत सिंह का निधन हुआ है, वह किस राज्य से संबंधित थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान। अभी हाल ही में पूर्व केंद्रीय मंत्री जसवंत सिंह का निधन हुआ है, वह राजस्थान से संबंधित थे। यह जो है कि राजनीति में आने से पहले यह सेना में एक अधिकारी के तौर पर कार्यरत थे। उसके बाद केंद्र सरकार में जो है कि ये महत्वपूर्ण विभागों के मंत्री रह चुके हैं, जैसे वित्त मंत्रालय और ये सब है रक्षा मंत्रालय। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ बौद्धिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए पंद्रह मिलियन डॉलर की सहायता राशि देने का घोषणा किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, श्रीलंका। अभी हाल ही में भारत ने जो है कि श्रीलंका के साथ बौद्धिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए पंद्रह मिलियन डॉलर का सहायता राशि देने का घोषणा किया है। श्रीलंका की दो राजधानियां हैं, पहला है कोलंबो तथा दूसरा है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। श्रीलंका की मुद्रा श्रीलंकाई रुपया है। श्रीलंका के राष्ट्रपति गोतबया राजपक्षे हैं और वर्तमान में श्रीलंका के प्रधानमंत्री महिंद्रा राजपक्षे हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है कि हाल ही में वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने 26 सितंबर को कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, उन्यासीवां। अभी हाल ही में वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने 26 सितंबर को अपना उन्यासीवां स्थापना दिवस मनाया है।
सी एस आई आर इसका जो फुल फॉर्म होता है council of scientific and industrial research. C S I R का स्थापना 26 सितंबर 1942 को हुआ था और वर्तमान में सी एस आई आर के महानिदेशक शेखर सी मांडे हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दसवां प्रश्न है कि हाल ही में भारत ने बौद्धिक संपदा अधिकार के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, डेनमार्क। अभी हाल ही में भारत ने बौद्धिक संपदा अधिकार के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए डेनमार्क के साथ समझौता किया है। डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है और डेनमार्क की मुद्रा डेनिश क्रोन है। आइए अब कल का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर बहुत से लोगों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया था। तो कल का प्रश्न था कि हाल ही में एसर इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही उत्तर था option number D, Sonu Sood. और इस प्रश्न का सही उत्तर देने वालों का नाम इस प्रकार है: रितु ओझा जी, संजू पाल जी, आशीष सिंह जी, सर्वेश काजी जी, संदीप जी, अश्वनी गुप्ता जी, मनीष कुमार जी, अमित कुमार जी, सतीश कुमार जी, अमित सिंह जी, प्रीतेश शर्मा जी, राहुल प्रजापति जी, मनीष कुमार जी और अनिल कुमार प्रिंस जी। आइए अब आज का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो आज का प्रश्न है कि हाल ही में सी एट लिमिटेड का नया ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है? तो इसका ऑप्शन दिया गया है और इसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा तथा दोस्तों में शेयर कीजिएगा। उम्मीद करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको आसानी से समझ में आई होगी, किसी प्रकार के कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा होगा। ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। आइए दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।